Welcome to our channel Tech Mechanical & Electrical. आज बहुत ही एक अच्छा न्यूज़ है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो जो आईटीआई का स्टूडेंट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं CSIR North East Institute of Science and Technology का तरफ से एक वैकेंसी निकाल के आया है, जो परमानेंट वैकेंसी है, मेनली आईटीआई वालों के लिए है। तो एडवर्टाइज नंबर आप लोग देख सकते हैं, advertise number one slash two zero two zero R E C. तो आप देख सकते हैं, तो इसमें electrician, mechanic, machine tool maintenance, carpenter, civil engineer assistant, agro processing, instrument mechanic, plumber, welder, fabrication and fitting, mechanic, refrigeration and air conditioning, electronics mechanic, computer hardware and network maintenance, computer operator and programming assistant, medical lab and technician, clinical pathology, laboratory assistant, chemical plant. तो आप देख सकते हैं, तो इसके लिए जो अपर एज लिमिट है जनरल वालों के लिए 28 इयर्स, 28 साल है। और इसका जो बेसिक पे है आप देख सकते हैं सेवेंथ सीपीसी के हिसाब से उन्नीस हज़ार नौ सौ, नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। ठीक है, तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए दो पोस्ट हैं, अनरिजर्व के लिए है। और मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस के लिए तीन पोस्ट हैं, एक अनरिजर्व के लिए, एक एच एच के लिए, एक एस टी के लिए, जो ब्रांच लैबोरेटरी ईटानगर में है। और कारपेंटर के लिए एक वैकेंसी है जो अनरिजर्व के लिए है। और अगर हम लोग बात करेंगे सिविल इंजीनियर असिस्टेंट के लिए दो वैकेंसी है, एक ईडब्ल्यूएस के लिए और एक अनरिजर्व के लिए। एग्रो प्रोसेसिंग के लिए चार वैकेंसी है, दो अनरिजर्व के लिए, एक ओबीसी के लिए जो ब्रांच लैब इम्फाल में है और एक एसटी वालों के लिए है जो ब्रांच लैब ईटानगर में है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व के लिए और एक ईडब्ल्यूएस के लिए। प्लम्बर के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व के लिए और एक एससी के लिए। वेल्डर फैब्रिकेशन एंड फिटिंग के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व और एक एससी के लिए। Mechanic refrigeration and air conditioning के लिए दो वैकेंसी है, दो अनरिजर्व के लिए हैं। और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए दो वैकेंसी है जो अनरिजर्व के लिए है। Computer hardware and network maintenance के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व के लिए और एक ईडब्ल्यूएस के लिए। और जो कोपा ट्रेड से computer operator and programming assistant के लिए चार वैकेंसी है, एक अनरिजर्व, एक एसटी और एक ओबीसी और एक अनरिजर्व ब्रांच लेबोरेटरी इम्फाल में है। और medical lab technician clinical pathology के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व के लिए और एक एसटी वालों के लिए। और लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट में पाँच वैकेंसी है, दो अनरिजर्व के लिए, एक ओएच के लिए, एक एसटी के लिए जिसका ब्रांच लैब इम्फाल में है और एक अनरिजर्व के लिए जिसका ब्रांच लैब ईटानगर में है। तो ठीक है, सभी पोस्ट के लिए 28 साल अपर एज लिमिट है, देख सकते हो, बाकी सब कुछ सेम है।
तो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का स्टार्टिंग डेट है दूसरा दिसंबर, मतलब सेकेंड दिसंबर से स्टार्ट हो गया है और फर्स्ट जनवरी तक चलेगा, पाँच बजे तक चलेगा, शाम पाँच बजे तक इसका फॉर्म फिलअप चलेगा, ठीक है। Last date of receive hard copy of the application print out. Form fill up करने के बाद जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो हार्ड कॉपी होगा वो आठ जनवरी का अंदर ही आप लोगों को भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी जो जो हार्ड कॉपी का साथ क्या क्या भेजना पड़ेगा आप देख सकते हैं। Self attested relevant educational qualification marksheet, certificate in support of age, category, experience जो भी है, caste, it etcetera wherever applicable, जो जो सर्टिफिकेट आप लोगों के लिए एप्लीकेबल होगा सब कुछ आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का साथ प्रिंट आउट करके सेल्फ अटेस्टेड साइन करके आप लोगों को भेजना पड़ेगा, ठीक है। For details advertisement, online application form and other details like benefit under council service, terms and condition जो भी है आप लोग ये वेबसाइट से विजिट कर सकते हैं, कुछ भी आप लोगों को देखना है तो। तो ये जो पोस्ट है सभी पोस्ट के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है तो आप देख सकते हैं टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए और एटलीस्ट आप लोगों को टेंथ में 55% मार्क्स होना चाहिए और टेंथ में आप लोगों को साइंस रहना चाहिए, ठीक है। तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से आईटीआई पास होना चाहिए। अगर आप लोग नेशनल एनसीवीटी होगा या एससीवीटी से पास है तो तब भी आप लोग कर सकते हैं। अगर किसी के पास आईटीआई नहीं है और आप लोगों के पास नेशनल और ट्रेड सर्टिफिकेट है, दो साल का full experience as an apprenticeship training, अगर दो साल का जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होता है ना वो भी अगर आप लोगों का है तो तब भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो हर पोस्ट के लिए सेम, तो आप देख सकते हैं mechanic machine tool and maintenance के लिए टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए mechanic machine tool maintenance trade से, और बाकी जो जो सेम है स्टेट या नेशनल ट्रेड से, अगर स्टेट या नेशनल सर्टिफिकेट अगर है आप लोगों के पास दो साल का अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, तब भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो कारपेंटर के लिए भी आप देख सकते हैं same qualification. Civil engineering assistant के लिए आप थोड़ा सा बता देते हैं, इसका भी सेम क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, बाकी जो जो है सेम है। तो अगर आप लोग को फुल नोटिफिकेशन चाहिए, अगर आप लोग फुल नोटिफिकेशन देखना चाहते हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जा सकते हैं। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा इस नोटिफिकेशन का, तो लिंक पे क्लिक करके आप लोग डाउनलोड करके पूरा नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, क्योंकि अप्लाई करने से पहले आप लोग को पूरा नोटिफिकेशन अच्छा से पढ़ना चाहिए। मैं इस वीडियो में तो सब कुछ बता नहीं पाऊंगा, क्योंकि वीडियो, वीडियो में अगर सब कुछ बताने जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। आज मेरा ये वीडियो का यही मकसद है, यही टारगेट है कि आप लोग को यही इन्फॉर्म करना है कि इस ट्रेड से टोटल वैकेंसी निकला है, ठीक है। तो वेल्डर के लिए भी सेम क्वालिफिकेशन है, बाकी जो जो है तो आप देख सकते हैं जो मेडिकल लैब टेक्नीशियन जो भी है I T I पास होना चाहिए, सेम सेम सब कुछ एसेंशियल, एसेंशियल क्वालिफिकेशन हर पोस्ट के लिए सेम है, ठीक। इसका मोड ऑफ सिलेक्शन आप देख सकते हैं, ट्रेड टेस्ट होगा, जो एस एस सी मतलब जो tenth pass plus I T I किए हैं तो उसका इस I T I का आप लोगों का ट्रेड टेस्ट होगा। अगर ट्वेल्थ किए हैं तो आप लोगों का जो साइंस का जो लैब होता है ना, लेबोरेटरी टेस्ट होगा, ओके। उसका बाद कॉम्पिटिटिव रिटन टेस्ट होगा, objective type multiple choice examination होगा हिंदी और इंग्लिश में, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और टाइम देगा टोटल दो घंटा तीस मिनट, अढ़ाई घंटा टाइम रहेगा, ठीक है। पेपर वन में क्या रहेगा आप देख सकते हैं, mental ability test fifty marks का फिफ्टी क्वेश्चन रहेगा और मैक्सिमम मार्क्स होगा हंड्रेड, दो मार्क्स ईच क्वेश्चन के लिए, हर क्वेश्चन के लिए दो मार्क्स। पेपर टू होगा थर्टी मिनट्स का, ये जनरल अवेयरनेस रहेगा और इंग्लिश रहेगा। जनरल अवेयरनेस से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन और इंग्लिश लैंग्वेज से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन रहेगा और आ, एक एक क्वेश्चन का जो नंबर होगा तीन मार्क्स, इसलिए पचहत्तर पचहत्तर करके होगा। और पेपर थ्री में सिक्सटी मिनट्स टाइम रहेगा, एक घंटा टाइम रहेगा। जो कॉन्सर्न सब्जेक्ट मतलब जो आईटीआई का सब्जेक्ट है ना उसका ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन में तीन मार्क्स रहेगा, ठीक है। तो the paper one mental ability test will conclude general intelligence, quantity aptitude, reasoning, problem solving, situational judgement etc. मतलब क्या है, जो पेपर वन होगा उसमें जनरल जीआई रहेगा, quantitative aptitude, reasoning, problem solving, जो भी है आप लोगों के पास ये सब टॉपिक से क्वेश्चन रहेगा। अगर पेपर वन में आप लोगों का मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स आएगा तो पेपर टू और थ्री के लिए आप लोग एप्लीकेबल होंगे। और फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो पेपर टू और थ्री का हिसाब से बनेगा। तो पेपर टू और थ्री में जो मार्क्स मिले मिलेगा आप लोगों को टोटल, तो उसका बेसिक से आप लोगों का मेरिट लिस्ट बनेगा। आप देख सकते हैं जनरल इन्फॉर्मेशन एंड कंडीशंस जो भी आप लोग देख सकते हैं, नॉर्मल कुछ भी नहीं, जैसे आप लोगों को फॉर्म फिलअप करना पड़ता, और आप लोग को सिटीजन होना चाहिए, इंडिया का आप लोगों को बासिंदा होना चाहिए, ठीक है। और बाकी जो जो आप देख सकते हैं नॉर्मल सब कुछ है। अगर आप लोगों को फॉर्म फिलअप करने में कुछ भी प्रॉब्लम है तो मेरे को आप बता सकते हैं, मैं फॉर्म फिलअप करके भी आप लोगों को दिखा दूंगा, ठीक है। और कैसे अप्लाई करना है आप देख सकते हैं, एलिजिबल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जो जो इस क्वालिफिकेशन के अंदर आते हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप लोगों के पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप लोग अप्लाई मत कीजिए, क्योंकि एसेंशियल क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप लोगों का सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो फॉर्म फिलअप करने के बाद आप लोगों को एक डिमांड ड्राफ्ट करना पड़ेगा हंड्रेड रुपीज़ के। तो demand draft in favour of सब कुछ दिया है आप देख सकते हैं, और पेएबल एट जोरहाट आप देख सकते हैं। तो डिमांड ड्राफ्ट हंड्रेड रुपीज़ का कटना पड़ेगा। और उसका बाद आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के बाद जो आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म होगा प्रिंट आउट करके आप लोगों का जो जो एसेंशियल सर्टिफिकेट होगा आप लोगों को प्रिंट आउट करके भेजना पड़ेगा। और डिमांड ड्राफ्ट का कॉपी जो होगा ना, डिमांड ड्राफ्ट का जो फॉर्म होता है वो भी आप लोगों को साथ में लेके एनवेलप का अंदर आप लोगों को रख के भेजना पड़ेगा, ठीक है। और जो एनवेलप का ऊपर में क्या लिखना पड़ेगा, application for the post of, जो application for the post of लिखना पड़ेगा। उसका बाद जो पोस्ट का नाम होगा वो नाम, उसका बाद पोस्ट कोड होगा, जो भी जैसे लिखा है तो ये ऊपर में आप लोगों को लिखना पड़ेगा, ठीक है।
और जिस एड्रेस में आप लोगों को भेजना पड़ेगा वो है the administrative officer CSIR North East Institute of Science and Technology NEIST Jorhat seven eight five zero zero six Assam. तो इस एड्रेस में आप लोगों को पोस्ट ऑफिस से भेजना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी जो जो है नॉर्मल कुछ भी नहीं है, आप देख सकते हैं following documents must be attach along with application form send by post. आप लोगों को नॉर्मली पोस्ट से भेजना पड़ेगा, स्पीड पोस्ट करना नहीं है। तो पहले आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा उसमें साइन करना पड़ेगा, उसके बाद डिमांड ड्राफ्ट आप लोगों का जो होगा हंड्रेड रुपीज़ का वो भी आप लोगों को चाहिए, वो कॉपी चाहिए और कलर्ड फोटोग्राफ चाहिए, उसका अक्रॉस साइन करना पड़ेगा। और self attested photocopy of date of birth certificate, जो birth date of birth certificate है उसका सेल्फ अटेस्टेड कॉपी चाहिए। मतलब जो आप लोगों के पास डेट ऑफ बर्थ अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो माध्यमिक का सर्टिफिकेट आप लोग देख सकते हैं और सेल्फ अटेस्टेड करके देना। और जो जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है, सो जो जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है उसमें सेल्फ अटेस्टेड करना पड़ेगा। और ई डब्ल्यू एस या कास्ट, कास्ट सर्टिफिकेट है तो आप लोगों को सेल्फ अटेस्टेड करके देना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप लोगों का पास कोई भी कैटेगरी है, जैसे S C S T category का एज रिलैक्सेशन का सर्टिफिकेट है तो आप लोग वो भी भेज सकते हैं। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो भी आप लोगों को सेल्फ अटेस्टेड करके भेजना पड़ेगा। और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट होगा तो उसका भी फोटोकॉपीज़ करके, जेरोक्स करके सेल्फ अटेस्टेड करना पड़ेगा। अगर कोई भी एप्लीकेंट अभी जॉब कर रहा है तो उसको भेजना पड़ेगा एन ओ सी सर्टिफिकेट, अगर एप्लीकेबल है तो आप लोग को भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था आज का टोटल नोटिफिकेशन। अगर इसमें भी आप लोगों को कुछ दिक्कत हो रहा है फॉर्म फिलअप करने में या अगर फॉर्म भेजने में कुछ दिक्कत हो रहा है तो मेरे को आप लोग एसएमएस कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आप लोग लिख लीजिए eight five eight three eight seven zero double two three. तो इसमें आप लोग एसएमएस करिए और कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो, तो मैं सॉल्यूशन करने का कोशिश करूंगा। तो ये था आज का टोटल नोटिफिकेशन जो मैं पूरा डिटेल्स में नहीं हुआ, फिर भी जितना हुआ मैं डिस्कस कर दिया। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है तो आप लोग नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप लोग नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ लेना, उसका बाद ही आप लोग फॉर्म फिलअप करना। अगर फॉर्म फिलअप करते टाइम कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को बताना। और फॉर्म फिलअप करने के बाद कैसे भेजना है ये तो आप देख सकते हैं, ये डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को टोटल भेजना है, ठीक है। फिर भी आप लोगों का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को बता सकते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर और ऑथेंटिक न्यूज़ पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम कोई भी फेक न्यूज़ आप लोगों को नहीं देता हूँ, जो भी ऑफिशियल न्यूज़ होता है वही मैं अपलोड करता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.